नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Kisan Tak चैनल पर। मैं हूं devendra tripathi। दोस्तों, भारत में मानसून की बारिश सामान्य से सात प्रतिशत के ऊपर बनी हुई है पिछले दो चार दिनों से, और ये इस बात का इंडिकेशन है कि कम से कम अगस्त के पहले सप्ताह में अच्छी बरसात हुई है। कुछ ज़िलों, कुछ राज्यों को छोड़ दें तो ज़्यादातर जगहों पर अच्छी बरसात हुई है और इसी वजह से ये आंकड़ा सस्टेन कर रहा है। आप ये जानते हैं कि इस समय आमतौर पर 24 घंटों की अवधि में पैन इंडिया की बात अगर मैं करूं, जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी और इधर गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक की, तो जो टोटल एवरेज बारिश है 24 घंटों की वो तकरीबन 9 मिलीमीटर के आसपास है, 9 से 10 मिलीमीटर के बीच। और 9 मिलीमीटर से कम बरसात होगी तो ये आंकड़ा घटने लगेगा। तो कहीं ना कहीं ये आंकड़ा 24 घंटों में अचीव हो रहा है, यानी मानसून की बारिश उतनी हो रही है, भले कुछ जगहों पर कम हो रही है या कुछ जगहों पर सूखा मौसम सूखा मौसम बना हुआ है और कुछ जगहों पर ज़्यादा बरसात हो रही है। लेकिन एक प्लस पॉइंट है इस आ, कुछ जगहों की ज़्यादा बारिश का, वो ये है कि इससे पहले मध्य भारत में ज़्यादा जोर था या पश्चिम भारत में था, और अब जैसा कि अनुमान था, पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि उत्तर भारत और पूर्वी भारत के क्षेत्रों में इंक्लूडिंग बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उत्तरी ओडिशा, उत्तरी छत्तीसगढ़ से लेकर उत्तर प्रदेश और यहाँ तक कि हरियाणा, पंजाब, राजस्थान में भी बारिश बढ़ेगी। आपको बता दूं कि लगभग सोलह सत्रह अगस्त के आसपास दो सिस्टम बनेंगे। एक यहाँ पर बनेगा साउथ में, साउथ पेनिनसुलर रीजन पर, कोमोरिन रीजन यानी लक्षद्वीप और आसपास के भागों पर। जब वो सिस्टम आगे बढ़ेगा लैंड के ऊपर तो केरल और आसपास के इलाकों में, इंटीरियर कर्नाटक और तमिलनाडु, तेलंगाना, इन भागों में बारिश बढ़ेगी। और एक नया सिस्टम, वेदर सिस्टम, अभी एक सर्कुलेशन इधर दिल्ली के ऊपर दिखाई पड़ रहा है, दिल्ली और एडजॉइनिंग प्लेसेस पर, और इस मानसून की अक्षीय रेखा गंगानगर से होते हुए उत्तर प्रदेश और झारखंड तथा पश्चिम बंगाल में दीघा होते हुए बंगाल की खाड़ी में बनी है। ये आने वाले दिनों में थोड़ा और ऊपर की तरफ जाएगी। ऊपर की तरफ जाने के चलते होगा ये कि दो तीन दिनों के बाद मध्य भारत के क्षेत्रों में बारिश की गतिविधियों में कमी आने की संभावना रहेगी और तराई वाले रीजन, उत्तर प्रदेश और बिहार, पूर्वोत्तर भारत, इधर उत्तर पश्चिम भारत, पहाड़ों पर, इन भागों में बारिश जारी रहेगी। और अगला जो सिस्टम यहाँ पर बनेगा, जिस समय सोलह सत्रह अगस्त को कोमोरिन रीजन पर सिस्टम बनने वाला, उसी दौरान यहाँ पर पूर्वी भारत में बनेगा, जो कि बंगाल की खाड़ी की नमी को और ज़्यादा मात्रा में लेकर के फिर से आगे बढ़ना शुरू करेगा। तो इसके चलते भी आने वाले दिनों में बरसात होने की संभावना है। तो कुल मिलाकर के मैं ये कहना चाहूँगा कि अगले पंद्रह दिनों के दौरान देश के कई राज्यों में बारिश होगी। आपको बताते हैं पहले एल नीनो का अपडेट, उसके बाद पिछले चौबीस घंटे पिछले मानसून सीजन में अब तक जो बरसात रिकॉर्ड की गई है एक जून से लेकर आठ अगस्त तक के आंकड़ों के अनुसार, उसके आंकड़े थोड़ा दिखाते हैं। उसके बाद फिर दस दिनों के दौरान बारिश की संभावना की बात करते हैं। तो सात प्रतिशत भारत भर में बारिश तो ऊपर है सामान्य से। गुजरात की ज़्यादातर जगहों पर सामान्य से काफ़ी अधिक वर्षा रिकॉर्ड की गई है। राजस्थान में ऑलमोस्ट एंटायर रीजन में, पूरे राज्य भर में सभी जिलों में सामान्य या सामान्य से अधिक वर्षा रिकॉर्ड की गई है। राजस्थान उन राज्यों में से एक है। महाराष्ट्र में भी आप देखें तो एक जिला यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है जहां पर सामान्य से कम बरसात हुई है, और ये है कौन सा जिला?
हिंगोली, जहां पर 47 परसेंट की डेफिशिएंसी है। तो राजस्थान की तुलना में गुजरात महाराष्ट्र पीछे है। इसके अलावा अगर हम बात मध्य प्रदेश की करें तो मध्य प्रदेश में लगभग सभी जगहों पर सामान्य से बेहतर या सामान्य वर्षा रिकॉर्ड की है, लेकिन इसके बावजूद कुछ जगहों पर कमी, हालांकि ये राजस्थान के ज़िले हैं। पंचमहल ये भी गुजरात का क्षेत्र है। तो राज मध्य प्रदेश भी इस मामले में राजस्थान की टक्कर ले रहा है, राजस्थान से बराबरी कर रहा है, जहां पर सामान्य बरसात इस साल के मानसून सीजन में सभी ज़िलों में रिकॉर्ड की जा चुकी है। ये अलग बात है कि लंबे समय के दौरान सूखा मौसम रहा और एक दिन, दो दिन या चार दिन बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, इसलिए आंकड़े सामान्य के करीब पहुंच गए, लेकिन खेती को, किसानों को इसका कोई लाभ नहीं पहुंचा, क्योंकि जब वो कहावत है ना, का वर्षा जब कृषि सुखाने, तो समय पर अगर बरसात नहीं होती है तो जो rain फेड क्रॉप है और rain फेड एरियाज़ हैं जहाँ पर सिर्फ वर्षा से ही सिंचाई के साधन उपलब्ध हैं, वर्षा ही एकमात्र सिंचाई का साधन है, वहाँ पर दिक्कतें होती हैं रोपाई और बुआई में, तो नुकसान तो हो चुका होता है। इसके बाद बात करते हैं उस रीजन की जहाँ पर बारिश में कमी रही है, और ये है western Himalayan region, Kashmir, Himachal, Uttarakhand और पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, साथ ही साथ उत्तर प्रदेश का रीजन, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल, इन सभी भागों में सामान्य से बहुत कम बरसात कई जिलों में रिकॉर्ड की गई है। लाल और पीले रंग जो आप देख रहे हैं, लाल रंग मतलब 20 प्रतिशत से साठ प्रतिशत के बीच में कमी है और पीला रंग जो है वो 60 प्रतिशत से भी कम वर्षा वाला जिला दिखा रहा, इंडिकेट कर रहा है। अगर मैं यहाँ लाहौल स्पीति की बात करूँ तो लाहौल स्पीति में आप देखें तिहत्तर फीसदी की कमी हिमाचल प्रदेश में है। अनबिलीवेबल है ये डेटा, अविश्वसनीय लगता है, क्योंकि उत्तर भारत के पहाड़ों पर इतना सूखा मानसून आमतौर पर नहीं होता है। हालांकि जब भी मंडी में, शिमला में या धर्मशाला में और कुल्लू मनाली में पिछले दिनों जिस तरह की भारी बारिश अचानक हुई, उससे बाढ़ आ गई थी, उससे जान और माल को बड़ा नुकसान पहुंचा था, लैंडस्लाइड हुई थी। लेकिन ये आप अंदाज़ा लगाइए कि अभी कई ज़िले पहाड़ी क्षेत्रों में ऐसे हैं जहां पर बरसात कम हो रही है। उसकी वजह यह है कि इस बार भूमध्य सागर और कैस्पियन सी की तरफ से कोई स्ट्रांग वेदर सिस्टम डब्ल्यूडी के रूप में अभी नहीं आया है मानसून सीजन में, और यहां पर सिर्फ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पर्याप्त नहीं होते हैं व्यापक वर्षा देने के लिए, चाहे वो सर्दियों का मौसम हो या प्री पोस्ट मानसून सीजन हो या मानसून का सीजन हो, सभी दौरान यहाँ पर बारिश में कमी। और अब जिस जगह पर बरसात हो रही है इस समय मानसून की अक्षीय रेखा उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भागों से गुजर रही है, नमी यहाँ पर बंगाल की खाड़ी से पहुंच रही है, लेकिन बंगाल की खाड़ी की नमी कुछ और भी सिस्टम पूरब में बनते हैं और वो चुराने लगते हैं। प्रशांत महासागर से La Nina भले नहीं बना, हमें नमी नहीं मिल रही थी, लेकिन अगर बंगाल की खाड़ी की पूरी नमी भारत के ऊपर आती तो भारत में इन रीजन्स में भी सामान्य वर्षा हो सकती थी, हुई होती और हो रही होती। तो फिलहाल अभी जो स्थिति है दोस्तों वो ये है कि मानसून की अक्षीय रेखा, क्योंकि नीचे कोई सिस्टम नहीं बन रहा है अरब सागर में या फिर बंगाल की खाड़ी में अभी हाल फिलहाल में, आज 9 अगस्त है जिस दिन ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो यहाँ पर जब कोई सिस्टम नहीं बन रहा है तो मानसून की अक्षीय रेखा धीरे धीरे ऊपर जा रही है और ऊपर जाएगी तो नमी इसी के इर्द गिर्द चलेगी और यहीं पर इसी के इर्द गिर्द बारिश ज़्यादा देखने को मिलने वाली है।
और इसके कारण यहाँ पर जो डिफिशियंसी है, कमी है बारिश में, चाहे उत्तर प्रदेश हो या बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, इसमें भरपाई होगी। पिछले तीन चार दिनों में अच्छी बरसात मैंने देखी, प्रयागराज में देखी, मैं प्रयागराज में था और जौनपुर में अच्छी बरसात कई जगहों पर हुई, प्रतापगढ़ में हुई है। तो पूर्वी उत्तर प्रदेश के कई जिलों में व्यापक वर्षा हुई है और आने वाले समय में और बारिश की संभावना है। La Nina और एल नीनो की एक बार बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, एल नीनो की स्थिति अभी एंसो न्यूट्रल की है। El Nino southern oscillation, El Nino के बारे में आप जानते ही हैं, बार बार बताने की जरूरत नहीं, फिर भी एक बार इंडिकेशन के तौर पर मैं आपको बता दूं एल नीनो होता क्या है। ये भारत की सीमा है दक्षिण में और इसके नीचे भूमध्य रेखा है। भूमध्य रेखा लगभग यहाँ से होकर गुजरती है, ज़ीरो डिग्री जिसे कहते हैं हम, और ज़ीरो डिग्री के पास यहाँ पर प्रशांत महासागर में, प्रशांत महासागर यानी अमेरिकी महाद्वीप और एशिया के बीच का जो समुद्र है उसको प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन कहते हैं। और इसमें भूमध्य रेखा के पास ऑस्ट्रेलिया के ठीक ऊपर, ये ऑस्ट्रेलिया है, इसके ठीक ऊपर का जो रीजन है नीनो रीजन होता है। यहाँ पर समुद्र की सतह का तापमान जब गर्म हो जाता है तो एल नीनो होता है। एल नीनो होता है तो भारत के मानसून को नुकसान पहुँचता है, और न्यूट्रल रहता है तो ना तो नुकसान पहुंचाता है ना सपोर्ट करता है। लेकिन La Nina होता है तो भारत के मानसून को सपोर्ट मिलता है। La Nina का मतलब है कि यहाँ पर ट्रेड विंड्स नमी लेकर के बंगाल की खाड़ी की तरफ आती हैं और वो भारत के मानसून को और सशक्त कर जाती हैं। लेकिन इस बार La Nina उम्मीद थी कि जुलाई में बनेगा, फिर लगा अगस्त में बनेगा, और तमाम दुनिया के मॉडल, न्यूमेरिकल मॉडल्स हैं, जितने साइंटिफिक मॉडल हैं, सारे मॉडल्स फेल हुए हैं इस बारे में। और समुद्र की सतह का तापमान अभी न्यूट्रल की रेंज में बना हुआ है। न्यूट्रल मतलब सामान्य जितना होना चाहिए, लगभग 29 और 30 के बीच में टेम्परेचर होता है और उसी की रेंज में बना हुआ है। अगर अंतर की बात करें हम तो अंतर जब ये 0.8 डिग्री एबव नॉर्मल पहुंचेगा, मान लीजिए 30 डिग्री यहाँ पर नॉर्मल है और 30.8 पहुंचेगा, तब ये La Nina की स्थिति होगी। और La Nina की स्थिति थी यहाँ पर मार्च से पहले तक, फरवरी तक यहाँ पर La Nina की स्थिति थी, एल नीनो की स्थिति थी। उसके बाद उम्मीद थी कि यहाँ पर जुलाई में आते आते ये यहाँ पर नीचे आ जाएगा, कम से कम 0.8 की रेंज को पार कर जाएगा जुलाई में और La Nina हो जाएगा। La Nina हो जाता तो हमारे मानसून को और सपोर्ट मिलना शुरू हो जाता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इसके उलट बंगाल की खाड़ी की नमी कोई और भी सिस्टम चुरा कर ले जा रहे हैं, जिसकी वजह से भारत का मानसून कमजोर हो रहा है। और अभी जो प्रोजेक्शन दिखाई पड़ रहा है, यानी अनुमान जो दिखाई पड़ रहा है आने वाले दिनों में, उसके अनुसार भी ये एंसो न्यूट्रल ही रहेगा। एल नीनो में तब्दील, La Nina में तब्दील होने की संभावना इसके बहुत कम है। हालांकि अक्टूबर में कई मॉडल इस जगह पर इसको इस लाइन के नीचे आते दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये जो कुछ लाइनें ये दिख रही हैं ग्रे कलर की, ये लाइनें इंडिकेट कर रही हैं कि ये La Nina में तब्दील हो सकता है अक्टूबर में। हालांकि तब तक मानसून भारत का वापस लौट चुका होगा। इसको और बेहतर तरीके से समझते हैं। ये देखिए मॉडल।
जिसमें अगर हम मंथ के हिसाब से देखें तो अगस्त में ये प्रोजेक्शन है और सितंबर अक्टूबर में थोड़ा सा आगे बढ़ रहा है La Nina की तरफ, और अक्टूबर में कुछ मॉडल्स इसको इस रेंज में एंटर करा रहे हैं, यानी La Nina की स्थिति आ रही है। अभी फ़िलहाल ये एंसो न्यूट्रल है, शून्य जो न्यूट्रल रेंज है उससे शून्य दशमलव आठ के नीचे ही, नीचे से ऊपर ही बना हुआ है, उससे ज़्यादा नीचे नहीं जा रहा है। और अब बात करते हैं दोस्तों कि किस तरह की बारिश आने वाले दिनों में देखने को मिलने वाली है। अगले 10 दिनों का ये पूर्वानुमान है और दोनों मॉडल, चाहे वो जीएफएस हो या ईसीएमडब्ल्यूएफ, दोनों मॉडल्स इसको इंडिकेट कर रहे हैं कि जो उत्तर पश्चिम भारत है और पूर्वी भारत का रीजन है, यहाँ पर अच्छी बरसात होगी। मध्य प्रदेश में अगले 2-3 दिनों में और राजस्थान में कई जगहों पर बारिश होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर सिस्टम जो दिल्ली के पास अभी दिखाई पड़ रहा है वो अरब सागर से आने वाली नमी को के लिए बाधा बन रहा है और वो नमी ऊपर उठेगी तो बादल बनेंगे और बारिश की संभावनाएं यहाँ पर बनेगी। तो राजस्थान में चूरू, गंगानगर, हनुमानगढ़ और अजमेर से लेकर अलवर, भरतपुर, सीकर, दौसा, धौलपुर, करौली इन भागों में और मध्य प्रदेश के तमाम पश्चिमी और मध्य तथा उत्तरी क्षेत्रों में बारिश होगी। इधर ओडिशा, छत्तीसगढ़ के तमाम इलाकों में हल्की से मध्यम बौछारें गिरेंगी। साउथ में वही बारिश होगी जब सिस्टम बनेगा, उससे पहले थोड़ी बहुत बरसात हो सकती है केरल और कर्नाटक में। और पूर्वोत्तर तथा पूर्वी भारत से लेकर उत्तर पश्चिम भारत के तमाम हिस्सों में अच्छी बरसात हमें अगले 10 दिनों में देखने को मिल सकती है, इंक्लूडिंग पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़ और आ, आ, जो उत्तर के रीजन है हिमाचल प्रदेश तथा जम्मू कश्मीर, लद्दाख में और गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद में भी चांसेस बारिश के रहेंगे। चंडीगढ़ में भी बारिश की संभावना अच्छी दिखाई पड़ रही है। चंडीगढ़ में भी डिफिशियंसी है, हरियाणा में, पंजाब में बारिश में कमी रही है और हिमाचल प्रदेश में जैसा मैंने दिखाया लाहौल स्पीति में चौहत्तर प्रतिशत की कमी। तो इस तरह की कमी कई राज्यों में, कई जिलों में बनी हुई है। लेकिन मानसून आखिर में आने से पहले, यानी तीस चौथा महीना सितंबर में, चौथे महीना, चौथा और आखिरी महीना शुरू हो जाएगा मानसून सीजन का, तो उस महीने की शुरुआत से पहले मानसून संतुलन साध लेगा। और अगर लाहौल स्पीति में चौहत्तर फीसदी की कमी है और जोधपुर या जैसलमेर में राजस्थान में पैंतालीस फीसदी चालीस फीसदी ज़्यादा बारिश हुई है, तो दोनों एक नॉर्मल की रेंज में आते हुए नजर आएंगे, क्योंकि दक्षिण और पश्चिम में थोड़ा सा कम हो रही बारिश और उत्तर, उत्तर पश्चिम तथा पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत के भागों में बारिश बढ़ रही है। तो ये उम्मीद, मैं उम्मीद करूंगा कि पूरी हो, ये संभावना पूरी हो, ताकि किसान भाइयों को राहत मिले और जिन्होंने देर से ही सही जोखिम उठाया था कि भले बरसात नहीं हो रही है लेकिन चलो मेहनत करके नर्सरी बोई है, नर्सरी तैयार की है धान की, तो उसको जाकर के खेतों में रोपाई कर देते हैं, बादल बरसेंगे तो कुछ फसल मिल जाएगी, तो उनकी उम्मीदें पूरी हो सकती हैं, ऐसा लग रहा है। ये वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे साथ जुड़े रहिए, मुझे फॉलो करते रहिए लगातार, और मौसम की जानकारी आपके साथ शेयर करता रहूंगा। कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया इस वीडियो के बारे में, अपने क्षेत्र के मौसम के बारे में ज़रूर लिखिए। जानकारी ठीक लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।